नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज करते हुए आपके जितने भी प्रश्न हैं Government job से लेकर के marriage, उन सभी का आंसर भी इस वीडियो में कवर किया जाएगा। तो सर्वप्रथम बात करें फिंगर के लेंथ, तो यहाँ देख सकते हैं कि बहुत ही शॉर्ट है फिंगर, जिसके कारण आप इंस्टेंट डिसीजन लेना पसंद करते हैं। इस कंडीशन में क्विक रिस्पॉन्ड करना, क्विक अपने थिंकिंग को इम्प्लीमेंट एक्शन के रूप में कर देना, यहाँ पर किसी के भी अंडर में कंफर्टेबली वर्क नहीं कर पाना, खुद के रूल्स रेगुलेशन मन मुताबिक अत्यधिक काम करना, यानी इंडिपेंडेंट वर्क करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आप जैसे ज़्यादा वो होते हैं जो क्षण भर के अंदर अपना निर्णय बदल लेने वाले और बहुत बड़ा कोई रिस्क ले पाने में भी सक्षम देखने को मिलते हैं। ये पूरे पाम का जो स्ट्रक्चर है आपका, ये रेक्टेंगुलर पाम है, जो यहाँ पर इंडिकेट करता है कि आपके ऊपर एनवायरनमेंट का असर बहुत गहरा पड़ता है। इसीलिए हमेशा अच्छे लोगों के साथ या जो लोग ऊपर उठ रहे हैं, मेहनती हैं, उन सब के साथ उठना बैठना, अच्छे माहौल में रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एनवायरनमेंट के द्वारा बहुत इमीडिएट इन्फ्लुएंस आप जैसे जातक हो जाते हैं। इसे कहते हैं फायर एलिमेंट हैंड, जो इमीडिएट एक्शन लेने की टेंडेंसी को, इमीडिएट इमोशंस में होने वाले चेंजेस को भी और इमीडिएट प्लानिंग में होने वाले चेंजेस को भी इंडिकेट करता है। यहाँ पर यह इमोशनल, इम्पेशेंट और इम्पल्सिव बनाता है। लिटिल फिंगर का पूरा झुकाव थर्ड फिंगर की तरफ है, तो फैमिली ओरिएंटेड पर्सनैलिटी है आपकी। फैमिली के अंतर्गत रहकर अत्यधिक काम करना या फैमिली के सजेशंस पे ज़्यादा चलना पसंद करते हैं। लिटिल फिंगर के लिए शॉर्ट होने के कारण ये थोड़ा इंटरव्यू में आपको प्रॉब्लम फेस करवा सकता है, क्योंकि इस कंडीशन में कम्युनिकेशन इश्यूज देखने को मिलते हैं, जिसके कारण मन की पूरी बात सही ढंग से दूसरों के सामने रख पाने में हिचकिचाहट, घबराहट होती है। मैनेजमेंट हल्का सा वीक होता है, इसलिए कभी एक समय पर एक से ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए और थोड़ी लर्निंग हैबिट या कम्युनिकेशन हैबिट पर सुधार करने का प्रयत्न करते रहना चाहिए। यहाँ पर थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर के लेंथ में फर्स्ट फिंगर की लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर बनाती है, अर्थात किसी प्रकार का जिम्मेदारी लेने से अपने जीवन में पीछे नहीं हटते हैं। और ये बहुत अच्छा यहाँ पर आपको टॉप पोजीशन या अथॉरिटी पर भी लेकर के जाएगी। बस कंडीशन यही है कि स्टडीज़ रेगुलर बेस्ड या लॉन्ग हार्ड डीप स्टडीज़ को प्रेफर करना ज़रूरी है। इसका झुकाव सेकंड फिंगर में होने के कारण अध्यात्म रुचि, धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति आपकी होती जाएगी और इन सारे कार्यों से यानी दान, धर्म, पूजा पाठ से आपको लाभ भी बहुत मिलेगा। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाओं की ऐसी श्रृंखला मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शाती है, जिसके कारण हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढाल पाना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, ये भी बेसिक नेचर में होता है। हल्की फुल्की आड़ी रेखाएं हैं जो बार बार रिश्तों में थोड़ा तनाव ले आती है, लेकिन आगे चल के सारे रिलेशंस मेंटेन आपके ईजिली हो पाएंगे।
फिंगर के जब नोट्स क्लियर कट नहीं होते तो ये कंफ्यूजिंग माइंडसेट देता है। डिसीजन लेने में किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है एंड फेलेंजेस की स्थिति, इंटरनल मार्क्स की स्थिति सामान्य है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा। अभी आते हैं आपके पाम के क्लोजअप पे। तो यहाँ पर आपका सबसे पहला प्रश्न है गवर्नमेंट एग्जाम कब तक क्लियर होगा, बैंकिंग के रिगार्डिंग एंड marriage, इन सब के कब तक होने के चांसेस हैं। तो गवर्नमेंट एग्जाम क्लियर करने के लिए माइंड लाइन का स्ट्रेट या स्ट्रॉन्ग होना ज़रूरी है और वो आपके हथेली में है। तो ये तो बहुत एक अच्छा पॉइंट दिखा कि आपके अंदर नॉलेज की या ज्ञान अर्जित करने की या यूटिलाइज करने की कमी नहीं है। सूर्य के क्षेत्र के ऊपर एक सीधी खड़ी रेखा जो ये जा रही है, ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म कर रही है कि आपका Government job तो होगा या सिक्योर job लाइफ में रहेगा। लेकिन अगर ये रेखाएं बहुत ज़्यादा बनती चली गई तो फिर यह कह पाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि सूर्य के ऊपर जितनी कम रेखाएं हों उतना ही अच्छा होता है। और यहाँ पर कम रेखा तभी हो सकती है जब व्यक्ति मल्टीटास्किंग नेचर से दूर हटे। यहाँ पर आपके साथ होता यह है कि आपको आपका विज़न या गोल बहुत ज़्यादा क्लियर है, लेकिन उसके प्रति जो डेडिकेशन है या जो कंसंट्रेशन है या जो हार्ड वर्क है वो नहीं हो पा रहा है। और यही रीज़न है कि हर क्षेत्र में हाथ आजमाना, हर बात से इन्फ्लुएंस होना या एक प्रकार से अपना गोल बहुत ज़्यादा मजबूत या डेडिकेशन ना रखना, इस बात को कंफर्म कर रहा है कि आप बहुत जल्दी अपना कंसंट्रेशन लूज़ करते हैं। यही रीज़न है कि इतनी सारी रेखाएं आ रही हैं। देखिए ऊपर रेखाएं आना ख़राब नहीं होता क्योंकि ये टेम्परेरी सोर्स ऑफ अर्निंग्स को एंड मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ को दर्शा रहा है। नीचे ज़्यादा रेखा आना ठीक नहीं होता क्योंकि इस कंडीशन में इन्फ्लुएंस किसी भी सिचुएशन, व्यक्ति, बातों के अकॉर्डिंगली हो जाते हैं और उस कारण से जितना भी मेहनत करते हुए आ रहे हैं या डेडिकेशन रखते हुए आ रहे हैं वो डिस्टर्ब होता है। इसीलिए इस कंडीशन में अपने आप को बहुत ज़्यादा ही रिस्ट्रिक्टेड रखना या अपने एम के प्रति बहुत ज़्यादा डेडिकेशन रखना ज़रूरी है। ये सूर्य आपका अभी ना ख़राब है ना ही अच्छा है, अच्छा इसको कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन मेंटेन करके। तो यहाँ पे कंफर्म हो गया। जुपिटर माउंट के ऊपर अगर हम देखें तो यहाँ पर आपके एक स्क्वायर का साइन बन रहा है। ये स्क्वायर का साइन बहुत लक्की पार्टनर को इंडिकेट करता है। पार्टनर के आने के बाद प्रॉस्पेरिटी, प्रॉपर्टी जैसी चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, या जो पार्टनर का या पार्टनर के साथ जो कनेक्शन होता है वो पेंडिंग एक प्रकार से कर्मा के अतिरिक्त भी आता है, तो पिछले जन्म से भी देखने को मिलता है। यही एकमात्र रीज़न भी है कि आपके लाइफ लाइन के पैरेलल सपोर्टिव लाइन भी इधर एक्टिव होती दिखाई दे रही है। तो इसीलिए पार्टनर आपकी वर्किंग करते हुए देखने को मिलेंगे। और दूसरी बात यह है कि marriage होने के जो चांसेस है ट्वेंटी सेवन के आसपास तक अच्छे खासे हैं। और जहाँ तक अब रहा job का बात, तो आपका जो माइंड लाइन है वो भी कुल मिलाकर के चल बहुत अच्छा रहा। इधर से भी एक प्रोग्रेस लाइन निकली हुई है और इसका एज कैलकुलेट करें तो ट्वेंटी फाइव और सिक्स के मिड का पीरियड ये दिखा रहा है।
इसके पहले भी हो सकता है, बस आपको अपने सूर्य को थोड़ा और ठीक करना है, बाकी कोई फर्दर इशू या ट्रबल है ही नहीं। मून लक लाइन जिसके हाथ में हो उसकी सारे मनोकामना, दिली इच्छा पूरी होती है, क्योंकि ऐसे ज़्यादा अपने ड्रीम, डिज़ायर, एम्बिशन को लेकर के बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, डेडिकेटेड होते हैं। और इस कंडीशन में बर्थ प्लेस से दूर बहुत ग्रोथ होना, अपॉर्चुनिटीज़ मिलना, ट्रैवलिंग्स के रिगार्डिंग मदर सपोर्ट अटैचमेंट बहुत अच्छा होना, पार्टनर के बाद कंफर्ट जोन लाइफ में बहुत ज़्यादा बढ़ना, अपने पैशन हॉबी को फॉलो कर भी बहुत आगे बढ़ पाते हैं और दूसरों की सपोर्ट करने से भी पीछे नहीं हटते, ये भी एक बहुत अच्छा पॉइंट होता है इसमें। तो marriage अच्छी रहेगी, आपकी पार्टनर अच्छे रहेंगे, अच्छे इन द सेंस क्योंकि स्क्वायर बन गया, इससे अच्छा कोई साइन होता ही नहीं पार्टनर के लिए। और शुक्र भी इधर अच्छे हैं तो सीरत सूरत सब बहुत बढ़िया यहाँ रहने वाला है। और इतना सोचने की ज़रूरत है ही नहीं, मून लक लाइन है तो वो आपका भाग्य ही है, आपका भाग्य ही उत्तेजित जब एक प्रकार से उत्पन्न वहाँ से होने वाला है तो आगे की बात करने से कोई मतलब है ही नहीं। जुपिटर माउंट पे डायरेक्ट आते हैं, आपका जुपिटर माउंट डेवलप्ड अच्छा, आपके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा रहेगा। दूसरा, इस कंडीशन में अपने फैमिली को भरपूर सपोर्ट दे पाएंगे क्योंकि बहुत सारी प्रोग्रेस लाइन निकली हुई है, तो ये जुनूनियत देती है, व्यक्ति को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। आप जैसे जातक निरंतर प्रयत्नशील होते हैं अपने जीवन में, इसलिए दिन प्रतिदिन जीवन शैली में बहुत सुधार होता है। अब आप देख सकते हैं कि आपके लाइफ लाइन का पूरा झुकाव बाहर की तरफ जा रहा है, जो बहुत ज़्यादा लग्जरीज कंफर्ट देता है क्योंकि शुक्र बढ़ जाता है। शुक्र का एरिया बढ़ा तो ये रॉयल्टी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत हाई करता है। तो यहाँ जुपिटर को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए नॉलेज रेगुलर बेस्ड गेन करना चाहिए, यानी लर्निंग रखनी चाहिए, मंदिर विजिट करते रहना चाहिए, निस्वार्थ भाव से कुछ भी डोनेशन लाइफ में कभी भी करते रहना चाहिए। तो इससे आपका जुपिटर और अच्छा होगा, और जब ये और अच्छा होगा तो ज्ञान से लेकर के विजडम और क्लैरिटी और पोजीशन पावर, ये सारी चीज़ें मिलने में फिर तकलीफ नहीं आएगी। सैटर्न माउंट के ऊपर सिर्फ दिक्कत यह है कि यहाँ आड़ी रेखा है जो मूड स्विंग्स देती है। इसको भी एक रीज़न कह सकते हैं कि सन माउंट पे इतनी रेखाएं आ रही हैं और सन माउंट दब रहा है जो कॉन्फिडेंस थोड़ा कम करता है, लेकिन इसको ठीक करना बहुत आसान है। इस कंडीशन में प्राणायाम करना, योगा करना, अगेन मंदिर विजिट करना और एक समय पर एक ही काम करना, negative thought, negative people, environment से दूर रहना, वॉकिंग करना, ये सारी चीज़ें इसको ठीक करती है। अदरवाइज़ ये रेखा लोनलीनेस, सैडनेस भी फील करा देती है। अदरवाइज़ यहाँ देखें तो लक लाइन की स्थिति ऐसी है कि ये रुक रुक करके आगे की तरफ बढ़ रही है और एटलीस्ट सैटर्न तक पहुंची, जो बहुत अच्छी बात है क्योंकि एट द एंड आपके डिज़ायर कंप्लीट होगा। एक बार में कोई काम नहीं बनेगा क्योंकि मल्टीटास्किंग नेचर है, फोकस बहुत जल्दी डिस्टर्ब होता है अगर मनचाहा परिणाम ना मिला तो। सैटर्न पर इतनी रे-, सारी रेखाओं को यहाँ पर टेम्परेरी बेस्ड अर्निंग कहा जाता है, टेम्परेरी अपॉर्चुनिटीज़ कहा जाता है। ये रेखा इस बात को दर्शाती है कि आप जीवन में हर क्षेत्र में हाथ आजमाएंगे, हर प्रकार की चीज़ें या हर प्रकार का एक्सपीरियंस लेना पसंद करेंगे। इन सब चीज़ों में एनर्जीज डिस्टर्ब हो जाती है, इसलिए पहले अपना बेस मजबूत कर लें, फिर उसके बाद फ्री रहेंगे कुछ भी करने के लिए। अर्थात पहले अपना जॉब सिक्योर कर लें, लाइफ सेटल कर लें, उसके बाद सब के सब चीज़ आप जो है फ्रीली कर पाएंगे। आपके लक में अगेन कोई भी कमी नहीं है, बस ये है कि कंसिस्टेंसी नहीं है, जिसके कारण रुक रुक करके आप काम करते हैं, आपके काम बनते हैं।
जब भी मंगल से शनि की तरफ कोई ऐसी रेखा जा रही हो तो मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। ऐसे जातक अपने मेहनत से अपना साम्राज्य तक स्थापित कर पाते हैं, यानी बहुत बड़े लेवल के सक्सेसफुल हो पाते हैं, क्योंकि सैटर्न हार्ड वर्क है और यहाँ जो मार्स से ये लाइन स्टार्ट हो रही है ये यहाँ पर आपको पराक्रम देगी। पराक्रम अर्थात करेज, हिम्मत देगी, हौसला देगी कि आप कुछ भी कर सकते हैं अपने लाइफ में। दूसरी, जब सूर्य की तरफ ऐसी रेखाएं झुकती है तो इसे पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं, जो कि डेडिकेशन लाइन होती है। बहुत सारे लोग इस जन्म में अपना हिसाब किताब लेने या देने आएंगे, तो कोई अगर आपको टीस करे, ट्रबल दे, आगे से लेकर प्रॉब्लम दे, तो खुशी मनाइएगा क्योंकि आपके पेंडिंग कर्मा क्लियर हो रहे हैं। दूसरा, हार्ड वर्क बहुत रहेगा लाइफ में, लेकिन हार्ड वर्क बहुत अच्छा पे ऑफ भी होगा। इसीलिए यहाँ पर बहुत हल्के लेवल का ट्रायंगल बन रहा है जो कुलदीपक बनाता है, अपने घर परिवार में सबसे ज़्यादा सुखी, समृद्ध, धनवान बना देता है। ये इसका इंडिकेशन आपके लेफ्ट palm में भी है। तो इसीलिए थोड़ा सा अपने आप को लाइफ को जो है सिस्टमेटिकली वे में लेकर के चलना है, that's it. जितनी भी रेखाएं हल्की फुल्की झुक रही है बुध और सूर्य के बीच में, ये बुधादित्य योग का भी निर्माण करती है, तो सीखने, समझने, बातों को याद रखने की योग्यता को धीरे धीरे ये इंप्रूव करता है। आलीशान घर का सुख निश्चित रूप से भोगेंगे और रॉयल्टी बेस्ड पर्सनैलिटी आपकी हंड्रेड परसेंट होगी। लूप ऑफ ह्यूमर की आकृति होती है तो दूसरों की नकल बहुत जल्दी उतार लेते हैं, दूसरों की चीज़ें कॉपी अच्छे से कर पाते हैं, शॉर्टकट में काम कराने की आदत इस कंडीशन में होती है। दूसरा, ये एंटरटेनिंग टाइप का नेचर पर्सनैलिटी बिल्ड करता है कि आप दूसरों को मनोरंजित कर पाने में, बांध पाने पे, खींच पाने में, अट्रैक्ट कर पाने में अर्थात सक्षम है। तो यह कॉम्बिनेशन आपको हंसमुख, हास्य कवि या मनोरंजक किस्म का व्यक्तित्व देगा। जब भी मल्टीपल्स लाइन मरकरी के ऊपर होती है तो अगेन ये अट्रैक्टिव नेचर पर्सनैलिटी की निशानी होती है। लोगों से घिरे या बंधे हुए जीवन भर देखने को मिलते हैं। बस यही है कि और कम्युनिकेशन को स्ट्रॉन्ग किया जाए तो इंटरव्यू जैसी चीज़ों में आपको ट्रबल फिर नहीं आएगा। यहाँ पर हमेशा किसी भी प्रकार का पजल सॉल्व करते रहना चाहिए, कैलकुलेशन जैसी चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए और किसी भी तरह से सिंपैथी या कम्युनिकेशन के अतिरिक्त लोगों को मोटिवेट करना चाहिए। आपका मरकरी और अच्छा रिस्पॉन्ड करेगा तो लोग परमानेंट आपसे जुड़ना शुरू कर जाएंगे। ऐसी स्थिति में जीवन में कभी भी धन की, काम की या लोगों की कोई कमी पड़ती नहीं है। गणपति जी की भी आराधना करना बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पर बुध के लिए आपको इसलिए सजेशन इतने सारे दिए जा रहे हैं क्योंकि बुध ही सबसे मेन कारक होता है बैंकिंग सेक्टर का, और अगर आपने अपने बुध को अति जो है यहाँ पर प्रभावशाली या प्रबल बना लिया तो फिर आपको कौन ही रोक सकता है। तो इसीलिए ये सारे काम आप कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्र नाम सुन सकते हैं और हमेशा किसी भी तरह से पॉजिटिविटी पढ़ना चाहिए। जैसे कोई इंस्पिरेशन बुक हुआ, भगवत गीता हुई, रामायण हुई, ये सारी चीज़ें आपको हील करेगी इंटरनली लेवल पे और आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगी।
हृदय रेखा की स्थिति बिल्कुल सामान्य है। जब भी हृदय रेखा शनि पर्वत पर आकर के रुकती है तो व्यक्ति थोड़े से हिडन स्वभाव के हो जाते हैं, अपने मन की बात कभी किसी को नहीं बता पाते या फिर छुपा लेते मन की बातों को। आप हर एक व्यक्ति की प्रत्येक बात ज्ञात कर लेंगे, अपनी बहुत रेयर ही किसी को बताएंगे। मनी माइंडेड ये ज़्यादा बनाता है और कामुकता भी ये ज़्यादा देता है, तो सेक्सुअल प्लेजर की रिक्वायरमेंट ज़्यादा पड़ती है। बट जब रेखाएं ओवरलैप करके जुपिटर की तरफ जाए तो इस कंडीशन में चाह करके भी बुरा किसी का नहीं कर पाते हैं या बहुत ज़्यादा मतलबी नहीं हो पाते लाइफ में। और ये चीज़ अच्छी भी है क्योंकि ये सत्कर्म कराती है। एक कॉम्बिनेशन इसमें से ये दिख रहा है कि एक हल्की फुल्की रेखा जो इसका कनेक्शन हल्का सा मंगल की तरफ से बैठ रहा है, ऐसी रेखा मांगलिक बनाती है। कुंडली मिलान करके मैरिज करना ज़रूरी होता है। एग्रेशन थोड़ा ख़राब होता है, इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन या एग्रेशन में ही आपके रिलेशन भी डिस्टर्ब होते हैं। अभी तक ये रहा जीवन में कि ज़्यादा इंडिपेंडेंसी मिल नहीं पाई, फैमिली से ज़्यादा कनेक्शन रहा है या उन्हीं के अतिरिक्त आपने काम किया है या निर्णय लिया है। अराउंड 24 या 5 के आसपास से आपकी माइंड या लाइफ लाइन अच्छे से इंडिपेंडेंट हो पा रही है, तो खुद के दम पर सही ढंग से निर्णय आप ले पाएंगे। और माइंड लाइन जब स्ट्रेट होती है या एट द एंड बायफोर्क हो जाए तो ये व्यक्ति के मानसिकता को मजबूत कर देता है। तो तमाम तरह के विपरीत परिस्थिति माहौल लोगों का सामना डट करके कर पाते हैं, चतुर चालाक भी देखने को मिलते हैं और ऊपर की तरफ रेखा झुकने के कारण पैसा अच्छा जीवन में बना पाते हैं, यानी अच्छे धनवान देखने को मिलते हैं। तो माइंड लाइन में कोई दिक्कत वैसे है नहीं, हल्की फुल्की राहु की रेखाएं नज़र आ रही हैं जो थोड़ा इल्यूजन दे सकती है, भ्रमित कर सकती है, लेकिन सैटर्न रेमेडीज़ के द्वारा ये सारी चीज़ें भी आपकी ठीक हो जाएगी, तो चिंता वाली बात नहीं है। लाइफ लाइन का फॉर्मेशन धीरे धीरे बाहर की तरफ झुकना अच्छा होता है क्योंकि ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट और जन्म स्थान से दूर रसने बसने जैसे योगों को भी निर्मित कर देता है। अंदरूनी मंगल से रेखा आकर के माइंड लाइन से भी अटैच है, जिसके कारण थोड़ा इम्पेशेंट आप यहाँ पर रहेंगे और इस कारण से बनते बनाए बनते बनते काम बिगड़ भी सकता है। तो थोड़ा कूल काम रहना और कंटिन्यूस अपने वर्क को करना आपके लिए ठीक रहेगा, क्योंकि डबल मून लक लाइन है तो 100% सारे डिज़ायर एम्बिशन आपके कंप्लीट तो होंगे, लेकिन रुक रुक करके देरी से होगा। जन्म स्थान से दूर प्रॉपर्टी बनने का चांसेस भी इस कारण से बहुत अच्छा है। इंटरनल मार्स की स्थिति फिलहाल बढ़िया जा रही है और आउटर मार्स भी डेवलप ठीक है, तो शारीरिक गठन से लेकर मानसिक बल ठीक रहेगा। शुक्र जब अच्छे पोजीशन में होता है तो लग्जरीज कंफर्ट की चाहत बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है और इसीलिए यहाँ पर आप सुख सुविधा के अतिरिक्त ज़्यादा काम करना पसंद करेंगे। ब्रांडेड चीज़ें पसंद करना, यूनिक चीज़ें अच्छी जो है पसंद आना, खुद को बहुत मेंटेन करना, आस पड़ोस का वातावरण बहुत साफ सुथरा रखना, कला प्रेमी साहित्य प्रेमी होना, सारे प्लेजर को फुलफिल यह शुक्र करता है। इसीलिए यहाँ पर यह हीलर का भी कारक हो जाता है। हील कैसे करेगा ये, जैसे कि आपको अगर कोई नेगेटिव सिनेरियो लाइफ में चल रहा है, चाहे हेल्थ, फैमिली या मनी या साइकोलॉजिकल वे से, बहुत जल्दी आप हील ऑटोमेटिकली हो जाएंगे अपने आप, क्योंकि शुक्र आपका अच्छा है। शुक्र जब अच्छा हो तो चमक चमक धमक में रहने की आदत या उससे प्रभावित होने की योग बहुत ज़्यादा निर्मित हो जाते हैं।
इसलिए जहाँ पर भी रहें बहुत अच्छा माहौल सराउंडिंग बना करके रखना ज़रूरी है। बार बार ये बात रिपीट किया जा रहा है। शुक्र अच्छा होने का यही तो निशानी है कि मैरिड पार्टनर यानी लाइफ पार्टनर बहुत अच्छा मिलता है। यहाँ पर अननेसेसरीली जितनी भी ये रेखाएं आ रही हैं ये सब ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग की निशानी होती है। शुक्र को ये चीज़ें पसंद होती ही नहीं है, शुक्र ग्रह को, क्योंकि शुक्र ग्रह कारक है भोग विलास, सुख सुविधा, समृद्धि, प्रसिद्धि के लिए। और वो आप इस प्रकार की चिंता या नेगेटिव माइंड लेकर के चलेंगे तो कैसे शुक्र अपने अच्छे रिजल्ट्स दे पाएंगे। इसलिए ग्रेटिट्यूड रखिए, पॉजिटिव रहिए, बहुत अत्यंत जीवन में लाभ व सुख मिल पाएगा। मणिबंध की स्थिति जब अच्छी हो जाती है इस प्रकार से तो लंबी आयु भी देखने को मिलती है। केतु की स्थिति में हल्के फुल्के से फिश सिंबल के साइंस आना शुरू हो रहे हैं। एक यहाँ पर दिख रहा है, एक हल्का सा बहुत छोटे लेवल का इधर है। इस प्रकार के साइंस सडन गेन, प्रोग्रेस या इंट्यूशंस बहुत अच्छे दे पाते हैं योग साधना के माध्यम से। और मून लक लाइन है तो सबसे ज़्यादा growth, tremendous success birth place से दूर है। सन की लाइन एक और यहाँ पर आपके लक लाइन से ही निकल रही है, ये बहुत अच्छी मानी जाती है क्योंकि इस कंडीशन में अप्रोक्स थर्टी फोर के एज तक आते आते बहुत ऑफिसर रैंक का पोजीशन आपका हो सकता है, उसको यह इंडिकेट कर रहा है। मरकरी के तरफ बार बार झुकने वाली रेखा है, हमेशा अपना फ़ायदा निकलवाती है, इसलिए आप जैसे जातकों का नुकसान जीवन में बहुत रेयर ही होता है। अपनी बुद्धिमत्ता से सही निर्णय या सही इन्वेस्टमेंट कर पाने की योग्यता प्राप्त होती है। तो बार बार सारी रेखाओं से एक ही चीज़ समझ में आ रही है कि अराउंड ट्वेंटी फाइव के एज से आपकी लाइफ में कंटिन्यूस ग्रोथ है और थर्टी फाइव के एज तक आते आते घर या गाड़ी बंगला या सेटलमेंट लाइफ का होने के संपूर्ण योग आपके हथेली में मौजूद हैं। और यही दूसरा पाम पिक है जिसमें कुछ राहु की रेखाएं भी काट के गई, लेकिन चिंता वाली बात नहीं है। सपोर्टिव लाइन बहुत अच्छी आपके हाथ में एक्टिव होती बार बार दिखाई दे रही है, तो दूसरों का डिवाइन का सपोर्ट अच्छा रहेगा। स्क्वायर जैसे साइंस यहाँ बहुत अच्छे होते हैं, प्रॉपर्टीज़ बहुत अच्छा देते हैं या लाइफ में सिक्योरिटीज़ अच्छी रहती है। और गर्डल ऑफ वीनस का हल्का सा साइन है, तो कला प्रेमी, साहित्य प्रेमी या हमेशा क्रिएटिव मेंटेलिटी को ये रिप्रेजेंट करता है। मूड स्विंग्स होते हैं बट ये सारी चीज़ें सैटर्न के रेमेडी से कंट्रोल हो जाएगा। और अगेन मनी ट्रायंगल का फॉर्मेशन हल्के से लेवल का यहाँ दिखाई देने लग रहा है, तो अगर इन फ्यूचर ये कंप्लीट होता है देन आफ्टर पैसा आपको अच्छा आएगा। हमेशा अलग अलग प्रकार के तरीके से काम करने की जो लोग सोचते हैं उनके हाथ में ऐसी माइंड लाइन फिर आती है। इसके बाद देखें लेफ्ट हैंड में, तो यहाँ पर भी सेम माइंड लाइन की स्थिति ठीक जा रही है। मरकरी लाइन स्ट्रॉन्ग है जो लर्निंग अच्छी देता है। और जो बात बताई जा रही थी कि आपके सूर्य पे भी साइन है, तो वो यहाँ पर है। ये रहा ट्रायंगल का एक साइन और एक वी सिंबल का साइन। वी सिंबल उन्हीं लोगों के हाथ में होता है जो पैसा देकर अधिकतर काम कराना पसंद करते हैं, और ट्रायंगल जैसे साइन यहाँ पर बहुत रईस, समृद्ध, खुशहाल बनाते हैं। लेकिन ये सारी रेखाएं जाली के साथ में बन रही है तो जीवन में संघर्ष तो रहेगा। पिता से वैचारिक अनबन मतभेद होना या सहयोग लोगों का कम मिलना, ये थोड़े कॉम्बिनेशन पच्चीस साल तक रह सकते हैं। इसके बाद में ये सब कोई भी नेगेटिव कॉम्बिनेशन नहीं रहेगा।
और यहाँ पर जो एक स्क्वायर जैसा साइन बना है, ये तमाम तरह के घटना, दुर्घटना, आकस्मिक मृत्यु, तकलीफ जैसी चीज़ों से बचाता है। नज़र दोष ऐसी कोई भी चीज़ आप जैसे जातकों को नहीं लगती। तो ये सारे कॉम्बिनेशन ग्रेट सक्सेसफुल पर्सनैलिटी को इंडिकेट कर रहे हैं, लेकिन ये तभी होगा जब आप अपने ऊपर और थोड़ा सुधार करें। तो आशा करता हूँ आपके तकरीबन सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।